दिल्ली में कथित शराब घोटाले की जांच जारी है और इस कड़ी में अब दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal तक भी जांच की आंच पहुंच चुकी है। सोलह अप्रैल को सीबीआई ने केजरीवाल से नौ घंटे तक पूछताछ की। सीबीआई दफ्तर से ही निकलने के बाद केजरीवाल ने कहा कि मुझसे छप्पन सवाल पूछे गए, मैंने सभी के जवाब दिए। हालांकि सीबीआई ने पूछताछ के बाद केजरीवाल को वापस भेज दिया, लेकिन जैसे दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम manish sisodia की गिरफ्तारी हुई थी, क्या वैसे ही दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी हो सकती है? इस सवाल के साथ आपके मन में एक सवाल जरूर उठता होगा कि किसी मुख्यमंत्री को गिरफ्तार किया जा सकता है क्या, हाँ या नहीं? और अगर किया जा सकता है तो कैसे और कब किया जा सकता है? कानूनी प्रावधान क्या है किसी सीएम या पीएम को गिरफ्तार करने के लिए? मुख्यमंत्री को कब गिरफ्तार किया जा सकता है? इसका जवाब है कि कोड ऑफ सिविल प्रोविजन की धारा एक सौ पैंतीस के तहत प्रधानमंत्री, केंद्रीय मंत्री, लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य, मुख्यमंत्री, विधानसभा और विधान परिषद के सदस्यों को गिरफ्तारी से छूट मिली है। ये छूट सिर्फ सिविल मामलों में है, क्रिमिनल मामलों में नहीं है। इस धारा के तहत संसद या विधानसभा या विधान परिषद के किसी सदस्य को गिरफ्तार या हिरासत में लेना है तो सदन के अध्यक्ष या सभापति से मंजूरी लेना जरूरी है। धारा यह भी कहती है कि सत्र से चालीस दिन पहले, उस दौरान और उसके चालीस दिन बाद तक ना तो किसी सदस्य को गिरफ्तार किया जा सकता है और ना ही हिरासत में लिया जा सकता है। इतना ही नहीं, संसद परिषद या विधानसभा परिषद या विधान परिषद के अंदर से किसी सदस्य को गिरफ्तार या हिरासत में नहीं लिया जा सकता, क्योंकि अध्यक्ष या सभापति का आदेश चलता है। लेकिन क्रिमिनल मामलों में गिरफ्तारी हो सकती है, क्योंकि प्रधानमंत्री संसद के और मुख्यमंत्री विधानसभा या विधान परिषद के सदस्य होते हैं, इसलिए उन पर भी यही नियम लागू होता है। ये छूट सिर्फ सिविल मामलों में मिली है, क्रिमिनल मामलों में नहीं। यानी कि क्रिमिनल मामलों में संसद के सदस्य या विधानसभा के सदस्य या विधान परिषद के सदस्य को गिरफ्तार या हिरासत में लिया जा सकता है, लेकिन उसकी जानकारी अध्यक्ष या सभापति को देनी होती है। राष्ट्रपति, राज्यपाल की गिरफ्तारी पर नियम क्या हैं, इसे भी समझ लेते हैं। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इकसठ के तहत राष्ट्रपति और राज्यपाल को छूट दी गई है। इसके तहत राष्ट्रपति या किसी राज्यपाल को पद पर रहते हुए गिरफ्तार या हिरासत में नहीं लिया जा सकता है। कोई अदालत उसके खिलाफ कोई आदेश भी जारी नहीं कर सकती है। राष्ट्रपति और राज्यपाल को सिविल और क्रिमिनल दोनों ही मामलों में छूट मिली है। हालांकि पद से हटने के बाद उन्हें गिरफ्तार या हिरासत में लिया जा सकता है। अब आपको ये बताते हैं कि केजरीवाल का नाम जिस घोटाले से जोड़ा गया, उस घोटाले यानी कि शराब घोटाला क्या है।
दिल्ली सरकार ने सत्रह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को नई शराब नीति यानी कि एक्साइज पॉलिसी दो हज़ार इक्कीस और दो हज़ार बाईस लागू की थी। नई नीति के तहत शराब के कारोबार से सरकार बाहर आ गई और सब निजी हाथों में चला गया। आठ जुलाई दो हज़ार बाईस को दिल्ली के मुख्य सचिव नरेश कुमार ने एल जी वी के सक्सेना को रिपोर्ट सौंपी। रिपोर्ट में सिसोदिया पर आरोप लगा कि उन्होंने गलत मकसद के साथ नई शराब नीति तैयार की, लाइसेंसधारी शराब कारोबारियों को अनुचित लाभ पहुंचाया और तो और कथित तौर पर एल जी और कैबिनेट की मंजूरी लिए बगैर ही शराब नीति में अहम बदलाव भी किए। मुख्य सचिव की रिपोर्ट के आधार पर एल जी ने सीबीआई जांच की सिफारिश की और सत्रह अगस्त दो हज़ार बाईस को सीबीआई ने केस दर्ज किया, जिसमें manish sisodia, तीन पूर्व सरकारी अफसर, नौ कारोबारी और दो कंपनियों को आरोपी बनाया गया। अब आपको चार्ट के जरिए समझाते हैं कि कौन-कौन है इस शराब घोटाले में शामिल। शराब घोटाले में जिन सबका नाम है उसे आप इस चार्ट के जरिए समझिए और इसका पूरा लिस्ट आप समझ पाएंगे कि कैसे और कितने कारोबारी इस चार्ट में शामिल हुए। स्क्रीन पर जो आपको चार्ट दिख रहा है उस चार्ट में आप सबसे पहले चार अफसर को देख सकते हैं, जिसमें manish sisodia हैं, दूसरे नंबर पर ए जी कृष्णा हैं पूर्व कमिश्नर, जिनकी फोटो अभी तक सामने नहीं है। आनंद तिवारी पूर्व डिप्टी कमिश्नर हैं एक्साइज के। पंकज भटनागर असिस्टेंट कमिश्नर हैं एक्साइज के। इस शराब नीति में नौ कारोबारी शामिल हुए, जिसमें विजय नायर पूर्व सी ई ओ ओनली मंच लाउडर का, मनोज राय हैं पूर्व कर्मचारी, अमनदीप ढाल डायरेक्टर ब्रिंगडो सेल्स के हैं, समीर महेंदु, अमित अरोरा, दिनेश अरोरा, मनी मारवा और इसके अलावा अरुण रामचंद्र पिल्लई, अर्जुन पांडे, ये सारे नाम हैं जो कारोबारी हैं इसमें। और इसके बीच में इन सारे कारोबारियों के ऊपर अब जांच की आंच आ चुकी है। सीबीआई इन सब को जांच कर रही है। शराब की दो कंपनियां जिसे बड़ी रिटेलर प्राइवेट लिमिटेड को दिया गया था और महादेव लीकर्स को ये टेंडर दिया गया, जो पूरे दिल्ली में शराब घोटाले को अंजाम देने के लिए कह सकते हैं कि शराब घोटाला हुआ। इससे पहले शराब की जो बिक्री थी उसे इन दो कंपनियों को दिया गया, जो सरकार अपने हाथों से छोड़कर निजी प्राइवेट कंपनियों को दे दिया। अब आपको बताते हैं कि एक्साइज डिपार्टमेंट ने बिना किसी मंजूरी के विदेशी शराब की कीमतें तय करने का फार्मूला संशोधित किया और बियर पर पचास रुपए प्रति केस की एक्साइज ड्यूटी हेवी हटा दी। आरोप यहीं खत्म नहीं हुए। सिसोदिया पर यह भी आरोप लगा कि उन्होंने बिना किसी मंजूरी के एक्साइज ड्यूटी को दो बार एक अप्रैल से इकतीस मई और एक जून से इकतीस जुलाई तक बढ़ा दिया। और यही वजह है कि सिसोदिया भी इस शराब घोटाले के चक्कर में फंस गए और अब दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal भी जांच के दायरे में। आप देखते रहिए News Tak.